सो स्टार्ट करते हैं आपके साथ ये हम finance account assistant के रिलेटेड chemistry के क्वेश्चन, जिसमें आपके पास मेटल एंड नॉन मेटल के क्वेश्चन इसमें इंक्लूड कर रखे हैं और chemical equation and its types के आपके पास कुछ क्वेश्चन जो है वो इंक्लूड कर रखे हैं। तो वीडियो कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, पहले हम थोड़ा मैं आपको ओवरव्यू दे दूंगा आपके पास topic metal and non metal के रिलेटेड, और फिर हम आपके पास इन क्वेश्चन पे मूव ऑन करेंगे। सबसे पहले आता है आपके पास मेटल। तो आपको पता होगा मेटल क्या होता है। आपके पास मेटल को क्या बोलते हो आप? मेटल को आप सिंपली बोल सकते हो ऐसे एलिमेंट जो क्या कंडक्ट कर सकते हैं आपके पास इलेक्ट्रिसिटी, हीट, मेलिएबल होते हैं, डक्टाइल होते हैं, उनको क्या बोलते हैं हम? मेटल बोलते हैं। और उन्हीं के कंपैरिजन में अगर मैं नॉन मेटल पूछ लूँ आपको तो नॉन मेटल के बारे में आप क्या बोलोगे? ऐसे एलिमेंट्स जिनमें आपके पास ना ही इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है, ना ही हीट कंडक्ट होती है, और वो क्या होते हैं, ना ही मेलिएबल होते हैं, ना ही डक्टाइल होते हैं आपके पास। सिंपली ये आ जाता है आपके पास क्या जाते हैं मेटल और नॉन मेटल में डिफरेंस। बट इसके अलावा भी हम मेटल को डिफाइन कर सकते हैं कि मेटल में क्या होता है आपके पास फ्री पॉजिटिव आयंस होते हैं, जिनको आप क्या बोलते हो आपके पास, जिनको मेटल क्या करता है, लूज कर लेता है और फिर क्या फॉर्म्स हो जाता है, कैटायन फॉर्म हो जाता है। इसलिए आपके पास मेटल पे क्या आता है, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और जो आपके पास नॉन मेटल होता है, नॉन मेटल में क्या होता है आपके पास ऐसे एलिमेंट होते हैं जो आपके पास क्या करते हैं, नेगेटिव आयंस को गेन करते हैं। अब मेटल क्या करेगा आपके पास, लूज़ करेगा, तो लूज़ करने के बाद वो क्या फॉर्म हो जाएगा आपके पास, कैटायन। और जो आपके पास नॉन मेटल होते हैं वो क्या होते हैं आपके पास, जो नेगेटिव आयन को गेन करते हैं या एक्सेप्ट करते हैं, तो वो क्या जाता है आपके पास नॉन मेटल, तो वो क्या बन जाते हैं आपके पास, एनायन बन जाते हैं। तो ये तो आपको मैंने बेसिक डिफरेंस बता दिया मेटल और नॉन मेटल के बारे में। तो अब मैं आपको कुछ मेटल की, पहले मेटल की प्रॉपर्टीज़ हम डिस्कस करते हैं, उसके बाद आपके साथ हम डिस्कस करेंगे नॉन मेटल की प्रॉपर्टीज़। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी आती है मेटल की कि मेटल आपके पास क्या होता है, मेलिएबल होता है। क्या होता है आपके पास, मेटल मेलिएबल होगा। अब आप बोलोगे मेलिएबल क्या होता है? मेलिएबल होता है कि आपके पास जो मेटल है उसको आप थिन शीट्स में आप क्या कर सकते हो, ब्रेक कर सकते हो, आपके पास बीट कर सकते हो आप सिंपली। तो जैसे आपके पास अगर आप बोलोगे कि मेलिएबल की मुझे कोई आपको जो है वो मैं एग्जांपल दे दूँ तो आप बोल सकते हो गोल्ड और सिल्वर है। इसके अलावा आप एल्युमिनियम मेटल भी आपके उसको आप क्या कर सकते हो, बीट करके थिन शीट्स बना सकते हो। आपने देखा होगा कि एल्युमिनियम फाइल्स आप खाने को रैप करने के लिए यूज़ कर लेते हो, चॉकलेट्स में होते हैं आपके पास, मेडिसिन में यूज़ होते हैं। तो वो आ गई आपके पास पहली प्रॉपर्टी मेटल की, क्या आते हैं आपके पास, मेलिएबल आते हैं। सेकंड प्रॉपर्टी आती है आपके पास मेटल की कि ये क्या होते हैं आपके पास, डक्टाइल आते हैं। अब डक्टाइल क्या होता है कि आपके पास वो थिन वायर में आप उसको क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, आपके पास मतलब कन्वर्ट कर सकते हो, ड्रॉ कर सकते हो, कुछ भी बोल दो आपके पास। तो आपके पास डक्टाइल क्या आ जाता है, गोल्ड आ गया आपके पास, कॉपर आ गया, एल्युमिनियम आ गया, ये सभी आपके पास क्या है, डक्टाइल। थर्ड आता है आपके पास गुड कंडक्टर ऑफ हीट।
सो, अब मेटल आपको पता है हीट का क्या होता है, गुड कंडक्टर होता है, क्योंकि इसमें आपके पास क्या होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। मतलब आपके पास ये जो आयन है ना आपके पास, इसकी मूवमेंट हो जाती है आपके पास, जिसकी वजह से ये आपके पास क्या हो जाता है, हीट को कंडक्ट कर सकते हैं। उसके बाद फोर्थ आप बोल सकते हो कि ये क्या है आपके पास, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी है। अब क्योंकि क्योंकि आपके पास क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी को भी कंडक्ट करता है, तो ये भी आपको क्लियर है। सो कि इलेक्ट्रिसिटी को क्या करता है, ये कंडक्ट करता है। इसके बाद मैं बोल सकता हूँ कि मेटल क्या होते हैं, शाइनी होते हैं या लस्ट्रस होते हैं, इनको हम पॉलिश कर सकते हैं। अब इसके बाद होता है कि मेटल जो होते हैं वो जनरली क्या होते हैं, हार्ड होते हैं। अब यहाँ से आपके पास कुछ एक्सेप्टेंस जो होती हैं वो स्टार्ट हो जाती हैं कि मेटल सभी क्या होते हैं, मैक्सिमम जनरली क्या होते हैं, सभी हार्ड होते हैं, एक्सेप्ट इसको छोड़ के, सोडियम और पोटेशियम को छोड़ के। क्या मेटल सभी हार्ड होते हैं सोडियम और पोटेशियम को छोड़ के, क्योंकि जो सोडियम और पोटेशियम है ये आपके पास नाइफ के साथ आप इनको सिंपली काट सकते हो। तो ये आपके पास एक्सेप्टेंस जो आती हैं, एक्सेप्शन आते हैं, इनको आपने याद रखना, ये आपके पास पूछी जाती है। सो नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं आपके पास सिक्स सिक्स्थ सिक्स प्रॉपर्टी है आपके पास कि मेटल क्या होते हैं, जैसे हार्ड बता देते हो उस तरह मेटल आपके पास स्ट्रांग होंगे, ठीक है। तो आपके पास कौन से स्ट्रांग नहीं होंगे, यही आपके पास सोडियम और पोटेशियम क्या होते हैं, ये आपके पास स्ट्रांग नहीं होते। इसके अलावा सेवन्थ आ जाती है कि मेटल जो होते हैं वो रूम टेम्परेचर पे क्या होते हैं, सॉलिड स्टेट में होते हैं। तो सिंपल क्या होते हैं, मेटल सॉलिड्स होते हैं रूम टेम्परेचर पे। पर एक ऐसा मेटल जो आपके पास रूम टेम्परेचर पे क्या होता है आपके पास लिक्विड, जिसको आप क्या बोलते हो, मरकरी। सो ये आपको पूछा जा सकता है सिंपली, तो मरकरी आ गया। इसके बाद आप बोल सकते हो कि मेटल का क्या होता है, हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है। तो मैं लिख लेता हूँ हाई मेल्टिंग पॉइंट एमपी लिख लिया, और बॉइलिंग पॉइंट होता है मेटल्स का हाई होता है आपके पास। अब ऐसे भी यहाँ पे मेटल्स हैं जैसे आपके पास सोडियम और पोटेशियम आ गए, तो सोडियम और पोटेशियम एक्सेप्ट मैं लिख लेता हूँ, ये, ये इनका क्या होता है, इनका बहुत ही कम बॉइलिंग पॉइंट होता है। इसके बाद आप बोल सकते हो कि मेटल क्या होते हैं, सोनरस होते हैं, कि इनमें क्या होता है, साउंड हो जाती है आपके पास, सिंपली चेंज साउंड कर लेते हैं आपके पास। इनकी डेंसिटी होती है, अब किसकी डेंसिटी नहीं होती, सोडियम और पोटेशियम की कोई डेंसिटी जो है बहुत कम डेंसिटी होती है। उसके बाद मेटल जो होते हैं ये आपके पास आप बोल सकते हो ये सिल्वर या ग्रे कलर में होते हैं, एक्सेप्ट कॉपर और गोल्ड को छोड़ के। ये तो मैंने आपको मेटल की प्रॉपर्टीज़ बता दी। अब जैसे मैंने मेटल की पहली प्रॉपर्टी बताई, ये क्या होता है, मेलिएबल। तो नॉन मेटल की पहली प्रॉपर्टी ये ना ही मेलिएबल होंगे ना ही डक्टाइल हो जाएंगे सिंपली। तो अगर ये ना ही मेलिएबल है ना ही डक्टाइल है तो ये आप क्या बोल सकते हो, ये सिंपली ब्रेक हो सकते हैं इसलिए। सेकंड आता है आपके पास कि ना ही नॉन मेटल ना ही गुड कंडक्टर ऑफ हीट होते हैं ना ही गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। बट आपके पास नॉन मेटल में भी एक एक्सेप्शन आ जाती है कि carbon in the form of graphite, carbon किसकी फॉर्म में, ग्रेफाइट की फॉर्म में आपके पास क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है आपके पास, ठीक है। सो नेक्स्ट आ जाता है आपके पास कि जनरली मैंने आपको जैसे यहाँ पे बताया था कि मेटल्स क्या होते हैं, हार्ड होते हैं, नॉन मेटल क्या होते हैं आपके पास, सॉफ्ट। बट यहाँ पे भी एक आपके पास एक्सेप्टेंस आ जाती है कि क्या बोलते हैं आपके पास, carbon in the form of diamond, क्या बोलते हैं, carbon in the form of diamond क्या होता है आपके पास, हार्ड मटेरियल होता है आपके पास। तो ये भी आ गया आपके पास। तो नेक्स्ट मैंने कहा था कि आपके पास जो नॉन मेटल Metals होते हैं वो क्या होते हैं आपके पास, रूम टेम्परेचर पे सॉलिड होते हैं। जो आपके पास नॉन मेटल है ये आपके पास सॉलिड भी हो सकते हैं, लिक्विड भी हो सकते हैं या गैसेस भी हो सकते हैं। अब जैसे Metals का हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट था, तो नॉन मेटल का क्या होता है आपके पास, लो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट। किसको छोड़ के, डायमंड को छोड़ के। डायमंड का बहुत ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट आता है, अबाउट thirty five hundred degree Celsius ज़्यादा आता है इसका मेल्टिंग पॉइंट। उसके बाद मैंने कहा कि जैसे आपके पास Metals हैं उनकी हाई डेंसिटी होती है, तो नॉन मेटल की क्या होती है, लो डेंसिटी हो जाएंगी आपके पास। मेटल सोनरस होते हैं, नॉन मेटल सोनरस नहीं होते। मेटल के कलर्स जो होते हैं वो फिक्स होते हैं, आपको मैंने बता दिया गोल्ड और ग्रे, बट जो आपके पास नॉन मेटल हैं इनके बहुत सारे कलर्स आ जाएंगे। तो ये तो मैंने आपके साथ क्लासीफाई कर दी Metals की फिजिकल प्रॉपर्टीज़। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ आपको I think clear हो गई। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्लियर हो गई, तो इसके बाद मैं आपके साथ केमिकल प्रॉपर्टीज़ जो है यहाँ से डिस्कस कर लेता हूँ, स्टार्ट कर लेता हूँ। तो Metals की पहली केमिकल प्रॉपर्टी ये है कि जब भी आपके पास मेटल किसके साथ रिएक्ट करेगा, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा। मेटल ऑक्सीजन बोल दो या एयर बोल दो, तो मेटल जब भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा आपके पास क्या बना देगा, मेटल ऑक्साइड फॉर्म कर देगा। अब मेटल ऑक्साइड क्या होता है आपके पास, बेसिक होता है आपके पास, ठीक है। सो ये पहली प्रॉपर्टी आ गई आपके पास। तो इसके रिलेटेड आप एग्जांपल ले सकते हो, सिंपली सोडियम और ऑक्सीजन को रिएक्ट कर दो तो सोडियम ऑक्साइड आपके पास फॉर्म हो जाएगा। सो सेकंड रिएक्शन आती है आपके पास, मेटल जब वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो ये क्या बनाता है आपके पास, मेटल हाइड्राइड बना देता है आपके पास, हाइड्रोक्साइड, और रिलीज क्या कर देता है, हाइड्रोजन गैस रिलीज कर देता है। जैसे आप बोल सकते हो सिंपल मेटल क्या ले लेते हैं आपके पास, पोटेशियम। अब पोटेशियम को मैं वाटर के साथ रिएक्ट कर देता हूँ तो आपके पास क्या बनेगा, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा, और यहाँ से आपके पास क्या रिलीज हो जाएगी, हाइड्रोजन रिलीज हो जाएगा। तो ये आ गई आपके पास second chemical properties of metal. तो पहली आ गई आपके पास ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्या बनाएगा, मेटल ऑक्साइड बनाएगा। वाटर के साथ रिएक्ट करके आपके पास मेटल हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस को रिलीज कर देगा। इसके बाद आपके पास अगर मेटल को आप डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट करवा रहे हो तो आपके पास क्या फॉर्म होगा, मेटल का साल्ट, और रिलीज हो जाएगा आपके पास इस केस में भी हाइड्रोजन। जैसे आप सिंपली क्या कर सकते हो, डाइल्यूट एसिड क्या गया एच सी एल, तो N A plus H C L कर लो तो क्या बन गया आपके पास, N A C L sodium chloride, और हाइड्रोजन गैस आपके पास रिलीज हो जाएगी। तो ये आ गई आपके पास मेटल की नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी। तो इसके अलावा आपको रिएक्टिविटी सीरीज का पता होगा, उसके रिलेटेड मैंने आपके पास देखो यहाँ पे लिख रखा है कि आपके पास मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट कौन सा है। तो मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट कौन सा है, ये जो ऑप्शन इसमें आपके पास ज़्यादा सबसे रिएक्टिव एलिमेंट कौन सा है आपके पास, कैल्शियम। बट अगर आपके पास ऐसे पूछा जाए तो आपके पास कौन सा होता है, पोटेशियम होता है, फिर आता है आपके पास सोडियम, फिर आता है कैल्शियम, और सबसे लीस्ट जो आता है वो आता है आपके पास गोल्ड। गोल्ड या प्लेटिनम भी आप, सॉरी गोल्ड आ जाता है आपके पास, ठीक है, और गोल्ड से कम आता है आपके पास सिल्वर। तो ये आपके पास रिएक्टिविटी सीरीज होती है, बट मैंने आपको बता दिया। तो ये देखो जैसे आपको मैंने पहले ये क्लासीफाई कर देते हैं, आपको ये पूरी चीज़ें क्लियर हो जाती जाएंगी। तो कैल्शियम आ गया, सो रिएक्टिव सबसे पहले सबसे मोस्ट रिएक्टिव क्या होता है आपके पास पोटेशियम, उसके बाद आता है आपके पास सोडियम, फिर आता है कैल्शियम, ठीक है। सो नेक्स्ट आता है आपके पास, अगर जब मेटल आपके पास सॉल्ट सॉल्यूशन के साथ आपके पास क्या करता है, रिएक्शन कर लेता है, तो मेटल आ गया और फिर आ गया आपके पास सॉल्ट सॉल्यूशन, तो आपके पास फॉर्म करेगा। देखो जैसे इसको मैं सिंपल एग्जांपल के साथ लेके आपको समझा देता हूँ। आपके पास जैसे मान लो आपके पास मेटल है Zn और सॉल्ट सोल्यूशन आ गया copper sulphate. So copper sulphate के साथ जब रिएक्ट कर लिया तो ये क्या बन जाएगा, ZnSO4, मतलब जिंक सल्फेट बन गया, और आपके पास क्या रिलीज हो गया, मेटल रिलीज हो गया। तो आप बोल सकते हो कि जो आपके पास सॉल्ट है उसका मेटल, उसका जो आपके पास सल्फेट या कोई भी आपके पास सल्फेट के साथ आपके पास कर रहा है या कोई भी आपके पास सॉल्ट सोल्यूशन है तो उसके साथ ये रिएक्ट कर लेता है आपके पास, ठीक है। सिंपली आपके पास ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की तरह ही होती है, जिसमें एक जो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में क्या होती है आपके पास कि एक reactive most reactive element less reactive element को क्या करता है, रिप्लेस कर लेता है। सो यहाँ पे जैसे आपके पास क्या था, जिंक जो है वो Cu से आपके पास क्या होता है, ज़्यादा कॉपर से क्या आता है आपके पास, ज़्यादा रिएक्टिव आता है, इसलिए इसको क्या कर लिया, रिप्लेस कर दिया यहाँ पे। तो इस रिएक्शन को आप सिंपली डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन भी बोल सकते हो। तो this reaction is also termed as displacement reaction, ठीक है। सो ये आ जाती है कुछ मेन मेन मैंने आपके साथ जो है वो इनकी इसकी मेटल की रिएक्शन जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो आपके साथ डिस्कस कर दी। इसके बाद आप बोल सकते हो कि क्लोरीन के साथ जब रिएक्ट करता है तो सोडियम क्लोराइड बना देगा या मतलब सिंपल सॉल्ट बना देगा। तो नेक्स्ट आ जाती है आपके पास chemical properties of non metals. तो नॉन मेटल की पहली केमिकल प्रॉपर्टीज है कि जब भी आपके पास नॉन मेटल रिएक्ट करता है ऑक्साइड के साथ, तो ये जैसे मैंने आपके पास यहाँ पे मेटल ऑक्साइड बताया था, ये क्या होता है आपके पास बेसिक ही नेचर होता है। उसी तरह से जब आपके पास नॉन मेटल रिएक्ट करेगा आपके पास ऑक्सीजन के साथ, तो नॉन मेटल रिएक्ट करेगा ऑक्सीजन के साथ तो आपके पास वो भी ऑक्साइड ही बनाएगा, बट वो क्या होंगे आपके पास एसिडिक या न्यूट्रल होंगे, ठीक है। तो ये आ जाता है। जैसे आपके पास सिंपल क्या बोल देता हूँ मैं, यहाँ पे कार्बन है और ऑक्सीजन, तो ये क्या आ गया कार्बन डाइऑक्साइड, तो जो क्या आता है आपके पास एसिडिक ही नेचर आ जाता है। तो ये तो आ गया आपके पास नॉन मेटल की पहली प्रॉपर्टी। इसके अलावा नॉन मेटल की दूसरी प्रॉपर्टी आ जाती है जब आपके पास नॉन मेटल किसके साथ रिएक्ट करता है, डाइल्यूट एसिड के साथ। So non metal plus dilute acid, simple इसमें हम एग्जांपल लेके ही चलते हैं। आपके पास नॉन मेटल आ गया क्लोरीन और आपके पास सॉल्ट सोल्यूशन आ गया NaBr, बैलेंसिंग के लिए टू यहाँ पे आ गया, तो ये आ जाएगा आपके पास two A N A C L plus B R two, bromine क्या हो रहा है आपके पास रिलीज हो रहा है। और जो नॉन मेटल है आपके पास ये वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करते। उसी तरह से आपके पास जो नॉन मेटल है आपके पास ये आपके पास सिंपली जो आप बोल सकते हो कि जो हाइड्रोजन के साथ नॉन मेटल अगर रिएक्ट कर रहे हैं आपके पास तो कोवलेंट हाइड्राइड बना लेते हैं, या सिंपली आप बोल सकते हो कि कोवलेंट बॉन्ड फॉर्म कर लेते हैं। उसके बाद आपके पास जो नॉन मेटल हैं ये आपके पास क्लोरीन के साथ भी रिएक्ट नहीं करते। तो ये मैंने आपको बेसिक ओवरव्यू दे दिया आपके पास जनरली जो प्रॉपर्टीज़ हैं आपके पास फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ मेटल और नॉन मेटल की। तो अब पहला क्वेश्चन देखते हैं आपके पास, dash is the only non metal placed with alkali metal. तो सिंपली आपके पास अल्कलाई अर्थ मेटल और अल्कलाई मेटल कौन से आते हैं आपके पास, एस ग्रुप वाले। तो इसमें आपके पास कौन सा आता है आपके पास नॉन मेटल, हाइड्रोजन। तो सिंपल हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन होता है आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है आपके पास, metal producing ringing sound when they are hit with another metal because they are, वो क्या होता है आपके पास, सोनरस। ये तो मैंने आपके पास मेटल की प्रॉपर्टी ही डिस्कस कर दी। तो नेक्स्ट आ रहा है metal having the properties, material having the properties of both metal and non metal, उनको क्या बोलते हो आप, सिंपली मेटलॉइड। तो जो आपके पास मेटल की तरह भी बिहेव करते हैं और नॉन मेटल की तरह बिहेव करते हैं उनको हम बोलते हैं मेटलॉइड। आपके साथ आपको ये कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना कि आपके पास टोटल नंबर ऑफ मेटलॉइड्स कितने हमारे पास पीरियोडिक टेबल में। सो ये रिएक्टिविटी का मैंने आपको बता दिया। अब लस्चर्स किसकी वजह से होता है आपके पास, लस्चर जो होता है आपके पास किसकी वजह से होता है आपके पास, ये आपके पास होता है reflection of light due to presence of free electron. तो मैंने आपको बताया मेटल में क्या होगा आपके पास, देखो हमने स्टार्टिंग में ही डिस्कस कर रखा है, इसलिए मैंने आपको मेटल के बेसिक पॉइंट बताए इसमें क्या होगा, फ्री आयंस हो जाएंगे जिसकी वजह से ये क्या हो जाएगा, कैटायन। ये तो चाहता है कि आपके पास लूज होके स्टेबल बन जाए, तो इसीलिए आपके पास ये क्या करता है, शाइन कर देता है आपके पास, सो लस्चर आ जाती है आपके पास। नेक्स्ट आ रहा है the gas use in the cutting and welding of metal is termed as acetylene, जिसका फॉर्मूला आता है आपके पास सी टू एच टू। तो ये गैस आपके पास यूज होती है मेटल की कटिंग और वेल्डिंग के लिए। Which of the metal is liquid at room temperature, तो कौन सा आता है आपके पास। अब आपको पता है मरकरी होता है, बट अगर मान लो आपको उसका सिंबल दे दिया तो मरकरी का सिंबल क्या आता है आपके पास, एच जी। तो एच जी आप याद रख लेना, मरकरी का सिंबल होता है एच जी। तो इसलिए मैंने ये यहाँ पे क्वेश्चन जो है इंक्लूड कर रखा था। अब आता है which are the following are exothermic process. तो एक्सोथर्मिक, एंडोथर्मिक और फोटोकेमिकल। तो रिएक्शन होने के लिए अगर आपको हीट खुद से देनी पड़ रही तो उसको आप बोलोगे एंडोथर्मिक, मतलब हीट आप एब्जॉर्ब करवा रहे हो। अगर हीट रिलीज हो रही तो उसको आप बोलोगे एक्सोथर्मिक, और अगर आपको लाइट की वजह से हो रही तो वो फोटोकेमिकल रिएक्शन आती है। तो एक्सोथर्मिक होगी मतलब हीट रिलीज होगी। तो क्या आता है आपके पास, सबसे पहले आता है reaction of water with lime. तो आपने देखा होगा कि जब कभी भी घर पे आप चूना को पानी में चूने, जो आपके पास चूना होता है जो आप पेंट करते हुए लगाते हो, तो उसमें आप पानी ऐड करते हो तो आपके पास हीट रिलीज होती है। एक तो इस केस में आ जाएगी, और डाइल्यूशन ऑफ एसिड में आपके पास क्या होती है, बहुत ज़्यादा हीट रिलीज होती है। एवोपरेशन में तो आपके पास कोई तो हीट रिलीज नहीं होती, सब्लिमेशन में भी नहीं होती। सिंपल आ जाता है आपके पास फर्स्ट एंड सेकंड, जो आपके पास क्या आता है, ए ऑप्शन आ जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपके पास एंडोथर्मिक प्रोसेस। तो एंडोथर्मिक में क्या होती है, हीट हमें, या सिंपली आप बोल सकते हो एनर्जी हमें एब्जॉर्ब करनी पड़ती है, एब्जॉर्ब होती है, हमें खुद से देनी पड़ती है। सल्फ्रिक एसिड में तो ज़्यादा हो जाएगी आपके पास, रेस्पायरेशन में कंडेंसेशन ऑफ वाटर, तो सब्लिमेशन ऑफ ड्राई आइस, तो क्या होता है इसमें, ड्राई आइस की सब्लिमेशन। सब्लिमेशन होता है आपके पास डायरेक्टली सॉलिड से गैसेस फॉर्म में हो जाना, तो उसको हमें एनर्जी ही देनी पड़ेगी तभी हो जाएगा आपके पास, तो सब्लिमेशन आ जाता है। अब आ रहा है condition produced by aerial oxidant of fats and oil in food market by unpleasant smell and taste is termed. जैसे आपके पास मतलब ये सिंपली आप बोल सकते हो कि जो आपके पास खाना खराब हो रहा है, ये क्या आ जाता है आपके पास, सिंपली ये आ जाता है आपके पास रेंसिडिटी। अब रेंसिडिटी ये क्या है आपके पास, रिडॉक्स रिएक्शन आती है। रिडॉक्स होती है जो आपके पास जब आपके पास रिडक्शन और ऑक्सीडेशन कॉम्बिनेशन होता है इनका, तो रेंसिडिटी आप बोल सकते हो कि जब भी आपके पास खाना खराब हो जाए वो वो किसकी वजह से हो जाता है आपके पास, रेंसिडिटी की वजह से होता है। अब रेंसिडिटी को आप कैसे जो है वो एलिमिनेट कर सकते हो, सबसे पहले आप जो फूड है उसको लाइट से अवे दूर रख के स्टोर कर सकते हो, किसी एयर टाइट कंटेनर में आप स्टोर कर सकते हो, उसके बाद आप रेफ्रिजरेटर में प्रोवाइड कर सकते हो, उसके बाद आप जो है इनको कुछ ऐसे यहाँ पे एंटीऑक्सीडेंट्स आते हैं जिनको आप कर सकते हो, इसमें ऐड कर सकते हो, जिसकी वजह से आपके पास खाना ख़राब नहीं होगा। या तो आप जो फैट और ऑयल कंटेनिंग फूड्स हैं उनको आप क्या कर रखो, नाइट्रोजन से प्रिवेंट करके रखो। अब मैंने आपको कुछ एंटीऑक्सीडेंट बताए जो आपके पास क्या करते हैं, रेंसिडिटी से आपके पास क्या करते हैं, बचाते हैं, तो उनके नाम आ जाते हैं आपके पास, तो वो भी पूछे जा सकते हैं आपके पास बी एच ए और आता है सेकंड आता है आपके पास बी एच टी। तो बी एच तो आपके पास सेम है, तो आप क्या आता है आपके पास butylated hydroxyl anisole. So butylated hydroxide anisole आपके पास ये भी एंटीऑक्सीडेंट है, तो सेम ब्यूटिलेटेड हाइड्रोक्साइड टॉलिन, तो ये आपके पास दूसरा एंटीऑक्सीडेंट है जो आपके पास खाने को ख़राब होने से बचाते हैं। अब ऑक्सीडेशन क्या प्रोसेस आता है, दो रिएक्शन होती हैं आपके पास, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन। ऑक्सीडेशन होता है आपके पास addition of oxygen, removal of hydrogen and आपके पास loss of electron, that is termed that oxidation. तो addition of oxygen, addition of hydrogen नहीं होती, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन नहीं होता, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन बिल्कुल। सो ए और डी आ रहा है, ए और डी। अब रिडक्शन क्या होता है आपके पास, रिडक्शन में आता है आपके पास addition of hydrogen, removal of oxygen, ठीक है, तो वो आ जाती है आपके पास रिडक्शन। तो यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी आ जाते हैं आपके पास एक्ट में। अब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होगा, जो आपको ऑक्सीजन प्रोवाइड करेगा आपके, ताकि क्या हो, रिएक्शन हो, या आपके पास हाइड्रोजन को रिमूव करवा रहा है आपके पास, वो रिड्यूसिंग आपके पास क्या जाएगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो ये इक्वेशन आ जाती है आपके पास। सो उस इक्वेशन से आप टर्मिनेट, आप सिंपली बता सकते हो कि आपके पास कौन सा इसमें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, कौन सा आपके पास रिड्यूसिंग एजेंट है। ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन का जो कॉम्बिनेशन होता है उसको आप क्या बोलते हो, रिडॉक्स रिएक्शन बोलते हो। तो देखो सिंपल, मैं अगर आपके पास एक बेसिक एग्जांपल ले लूँ आपके पास, तो एग्जांपल है आपके पास सी यू ओ plus H two और इनको मैंने हीट कर दिया, तो आपके पास क्या फॉर्म हो रहा है, कॉपर ऑक्साइड को जब मैंने रिएक्ट कर दिया आपके पास हाइड्रोजन के साथ, तो आपके पास कॉपर आ रहा है और आ रहा है वाटर फॉर्म हो रहा है। तो अब यहाँ पे देखिएगा आपके पास क्या फॉर्म हो रहा है आपके पास, तो दो कंडीशन आ जाएंगी आपके पास, एक तो यहाँ पे, तो इस कंडीशन में आपके पास क्या हो रखा है, आपके पास रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, तो इसको आप कौन सी रिएक्शन बोलोगे, रिडक्शन रिएक्शन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ, ऑक्सीजन का रिमूवल हो रखा है और यहाँ पे ऑक्सीजन क्या हुआ है, ऐड हुआ है, तो इस इक्वेशन को क्या बोलोगे आप, ऑक्सीडेशन इक्वेशन बोलोगे। सो ये तो आपके पास क्लियर हो गया। अब जो आपको क्या प्रोवाइड कर रहा है आपके पास, ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रहा है रिएक्शन के लिए, तो उसको क्या बोलेंगे, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बोलेंगे। सो सीओ क्या आ जाएगा आपके पास, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आ जाएगा, और जो आपको क्या प्रोवाइड करेगा आपके पास, <coughs> जहां से आपके पास क्या आ जाएगी, रिएक्शन हो जाएगी दूसरी वाली, तो उसको क्या बोलेंगे हम, रिड्यूसिंग एजेंट बोल देंगे। तो ये आ जाती है आपके पास ऑक्सीडेशन एजेंट के रिलेटेड टर्म। तो अब आ रहा है आपके पास burning of a coal is an example of, तो बर्निंग ऑफ कोल क्या होता है, सिंपली आपके पास कार्बन प्लस ऑक्सीजन, तो क्या आता है आपके पास, कार्बन डाइऑक्साइड। तो सिंपली आपके पास दो इक्वेशन कंबाइन होके आपके पास एक इक्वेशन फॉर्म हुई, इस इक्वेशन को क्या बोलते हो आप, कॉम्बिनेशन इक्वेशन बोलते हो। तो कॉम्बिनेशन इक्वेशन होती है आपके पास जब दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस जो होते हैं वो कंबाइन होके आपके पास एक सिंगल कंपाउंड या सब्सटेंस बना दें आपके पास, उसको हम क्या बोलते हैं, कॉम्बिनेशन। अब नेक्स्ट आती है डिकम्पोजिशन। डिकम्पोजिशन क्या होता है, जिसमें एक ही आपके पास रिएक्टेंट और प्रोडक्ट होता है। तो सिंपल एक आपके पास रिएक्टेंट है, वो आपके पास दो से ज़्यादा प्रोडक्ट में आपके पास अगर डिकम्पोज हो जाए उसको हम डिकम्पोजिशन रिएक्शन बोलेंगे। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है कि एक हाईली रिएक्टिव मेटल जो है वो जो आपके पास लेस रिएक्टिव एलिमेंट होगा उसको रिप्लेस करके आपके पास रिएक्शन फॉर्म कर लेगा, जैसे मैंने आपको पहले बता रखा है। मैं आपको क्वेश्चन शो कर देता हूँ आपके पास जो हमने मेटल की प्रॉपर्टी में शो कर रखी थी ये। तो जैसे आपके पास मेटल, आपके पास जिंक को मैंने रिएक्ट कराया था कॉपर के साथ, तो अब आपको पता है जिंक जो है वो कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है, तो यहाँ पे ये रिएक्शन हो रखी है, तो इसको हम बोलेंगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब आ जाती है double displacement reaction. Double displacement reaction क्या होती है, ये आपके पास एक्सचेंज ऑफ आयंस होते हैं आपके पास, तो उसकी वजह से हो जाती है आपके पास डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब बर्निंग ऑफ अ कैंडल, तो बर्निंग ऑफ अ कैंडल क्या कर रही है आपके पास, हीट रिलीज कर रही है कैंडल, तो इसको क्या बोलते हो आप, एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोल देते हैं। तो इसमें क्या बोल रहा है, कौन सी रिएक्शन आपके पास कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, तो दो रिएक्टेंट होंगे या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट कंबाइन करके एक आपके पास प्रोडक्ट बनाएंगे, तो उसको क्या बोलेंगे हम, कॉम्बिनेशन। तो इसमें दो आपके पास प्रोडक्ट फॉर्म हो रहे हैं, इसमें भी दो हो रहे हैं, इसमें एक ही हो रहा है। सो सॉल्यूशन क्या आ गया, ए पार्ट आ गया इसका। तो लास्ट क्वेश्चन है आपके पास, क्या है आपके पास लास्ट क्वेश्चन? लास्ट क्वेश्चन आपके पास दे रखा है, यहाँ पे एक इक्वेशन दे रखी है, तो आपको फॉर्म बताना है ये कौन सी इक्वेशन है। तो देखो सिंपल जो आपको मैं डबल डिस्प्लेसमेंट एग्जांपल बता रहा था आपके पास कि यहाँ पे क्या हो जाएगी, आयंस के एक्सचेंज हो गए। तो अब आपको पता है N A positive C L negative, A G positive N O three negative. तो यहाँ पे ये पॉजिटिव आपके पास नेगेटिव के साथ रिएक्ट कर लेगा, तो N A N O three बन गया और ए जी सी एल के साथ रिएक्ट कर दिया, तो एक्सचेंज ऑफ आयंस हो गए आपके पास, तो उसकी वजह से न्यू कंपाउंड्स आपके पास फॉर्म हो गए, उसी को क्या बोलोगे आप, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोल दोगे। तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आपके पास इसका क्या आ गया, करेक्ट सॉल्यूशन आ गया। तो ये थे आपके पास कुछ बेसिक कंसेप्ट्स आपके पास chemistry के, जिसमें मैंने आपके साथ आ, पहले फिजिकल प्रॉपर्टीज़ मेटल की डिस्कस की, फिर नॉन मेटल की डिस्कस की, फिर आपके साथ मैंने केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी डिस्कस कर दी आपके पास, और जो जो पॉइंट्स रिक्वायर्ड थे आपको समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वो मैंने आपको बता दिए। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो आप जो है इस वीडियो पे 500 प्लस मेरा लाइक टारगेट को अचीव करने में हेल्प कर लोगे। और उसके अलावा हमारी Application Aks Classes पे वीएलडब्ल्यू का कोर्स चल रहा है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, टेस्ट सीरीज़ भी है उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, और जेई सिविल की टेस्ट सीरीज़ है आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। सभी के लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, thank you, thanks for watching, keep learning, bye.